हेलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में बात करेंगे कि ज़मीन का सर्किल रेट क्या होता है, स्टाम्प ड्यूटी क्या होती है और रजिस्ट्री शुल्क क्या होता है और यह कितना होता है और क्यों ज़रूरी होता है, ये क्यों लगता है। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबा दें, जिससे आने वाले महत्वपूर्ण वीडियो के आपको नोटिफिकेशन मिल सकें। आते हैं अपने टॉपिक पर। तो दोस्तों, सबसे पहले बात करेंगे ज़मीन के सर्किल रेट पर कि सर्किल रेट क्या होता है। अगर मैं सरल शब्दों में कहूँ तो सर्किल रेट एक सरकारी रेट होता है जो कि आपकी ज़मीन की सरकार कितना रेट लगा रही है, सरकार के मायने में आपकी ज़मीन का कितना रेट है। देखिए, आप ज़मीन कितने में खरीद रहे हैं, कितने में बेच रहे हैं, इससे सरकार को कोई भी मतलब नहीं है। सरकार के अनुसार आपकी ज़मीन की क्या कीमत है, इसे बोला जाता है सर्किल रेट। दोस्तों, अब बात आती है कि ज़मीन का सर्किल रेट कितना होगा, कैसे पता कर सकते हैं। तो देखिए, ज़मीन का सर्किल रेट प्रत्येक जगह का अलग-अलग है, प्रत्येक राज्य का अलग है, प्रत्येक जगह का अलग-अलग है। उदाहरण के तौर पे मैं आपको बता दूं, जैसे मान लीजिए कोई ज़मीन रोड के पास की ज़मीन है तो उसका सर्किल रेट अधिक होगा, और कोई ऐसी ज़मीन है जो बहुत ही भीतरी है, अंदर है और जिस जो बंजर ज़मीन है उसका सर्किल रेट बहुत कम होगा। अगर मान लीजिए कोई ज़मीन मेन मार्केट में है तो उसका सर्किल रेट बहुत अधिक होगा। अब आप जान ही गए होंगे कि सर्किल रेट क्या होता है। तो दोस्तों, अब बात करेंगे कि सर्किल रेट का महत्व क्या होता है, क्यों सरकार सर्किल रेट लगाती है, क्यों सरकार सर्किल रेट तय करती है। देखिए, आप ज़मीन कितने पैसों में खरीद रहे हैं, क्या रेट में खरीद रहे हैं, इससे सरकार को कोई भी मतलब नहीं है। सरकार अपना सर्किल रेट इसलिए लगाती है क्योंकि वह सर्किल रेट के हिसाब से ही आपको स्टाम्प ड्यूटी देना पड़ता है, गवर्नमेंट टैक्स जिसे कह सकते हैं। देखिए, जैसे मान लीजिए आपने कोई जगह खरीदी, उसका सर्किल रेट अधिक है। जैसे मान लीजिए आपने कोई 10 लाख की जगह खरीदी तो आपको वहाँ पर स्टाम्प ड्यूटी देना पड़ेगा, जो कि हम कह सकते हैं गवर्नमेंट टैक्स देना पड़ेगा। अब गवर्नमेंट टैक्स क्या होता है तो वह अलग-अलग राज्यों में निर्भर करता है। यह गवर्नमेंट टैक्स 4% भी हो सकता है, 5% भी हो सकता है और यह 8% भी, 10% भी हो सकता है। यह ज़मीन के सर्किल रेट पर निर्भर करता है, इसीलिए सरकार सर्किल रेट अपना निर्धारण करती है। दोस्तों, अब बात करेंगे रजिस्ट्री शुल्क पर। जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया कि सर्किल रेट क्या होता है, उसके अनुसार लगता है स्टैम्प ड्यूटी, जिसे गवर्नमेंट टैक्स भी कह सकते हैं। और उसके बाद एक और टैक्स लगता है जिसे कहते हैं रजिस्ट्रेशन चार्ज, रजिस्ट्री चार्ज, वो भी लगता है और स्टांप ड्यूटी भी लगता है। आपको दो प्रकार से पैसे देने होंगे, दो प्रकार से टैक्स देना होता है। देखिए जो स्टांप ड्यूटी टैक्स होता है वो तो मैंने आपको बता दिया चार से पाँच परसेंट या आठ परसेंट हो सकता है, और जो रजिस्ट्री चार्ज होता है वो होता है एक परसेंट या दो परसेंट। तो दोस्तों आप समझ गए होंगे, और कोई भी किसी प्रकार का क्वेश्चन है तो आप कमेंट करके ज़रूर पूछें, और वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।